आज की हमारी कहानी है इनसान की कीमत एक बार एक टीचर क्लास में पढ़ा रहे थे बच्चों को कुछ नया सिखाने के लिए टीचर ने जेव से 100 रुपे का एक नोट निकाला अब बच्चों की तरफ वह नोट दिखा कर कहा क्या आप लोग बता सकते हैं कि यह कितने रुपे का नोट है सभी बच्चों ने कहा 100 रुपिया का टीचर इस नोट को कौन-कौन लेना चाहेगा सभी बच्चों ने हाथ खारा कर दिया अब उस टीचर ने उस नोट को मुठी में बंद करकी बुड़ी तरह मसला जिससे वह नोट बुड़ी तरह कुचला सा गया अब टीचर ने फिर से बच्चों को नोट दिखा कर कहा कि अब यहा नोट कुचल सा गया है अब इसे कौन लेना चाहेगा सभी बच्चों ने फिर हाथ उठा दिया अब उस तीचर ने उस नोट को जमीन पर फेका और अपने जूते से बुरी तरह कुचला फिर टीचर ने नोट उठा कर फिर से बच्चों को दिखाया और पूछा कि आब इसे कौन लेना चाहेगा सभी बच्चों ने फिर से हाथ उठा दिया अब टीचर ने कहा कि बच्चों आज मैंने तुमको एक बहुत बड़ा पढ़ाया है ये 100 उठा का नोट था जब मैंने इसे हाथ से कुचला तो ये नोट कुचला गया लेकिन इसकी कीमत 100 उठा ही रही ठीक बैसे ही इंसान की जो कीमत है और इंसान की जो काबिलियत है वो हमेशा वही रहती है आपके उपर चाहे कितने भी मुस्कीले आ जाए चाहे जिंदकी मुसीबदों की धूल आपके उपर गिरे लेकिन आपको अपनी कीमत नहीं गवानी है आप कल भी बहतर थे और आज भी बहतर है